हेलो दोस्तों दोस्तों आप देख रहे हैं अपना चैनल tecki ajay tecki ऐसे ajay budaniya में आपका दोस्त। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि callback function आखिर क्या होता है और कॉल बैक क्या होता है, ठीक है। तो देखो मैं आपको एकदम सिंपल वर्ड में बताऊं कॉल बैक आखिर क्या होता है JavaScript के अंदर, ठीक है। तो देखो कॉल बैक कोई भी आपका एक function है, ठीक है, वो function जो भी रिटर्न करे या जो भी function मैनिपुलेट करे या जो भी function काम करे अपना, उसके बाद उस function का जो काम किया हुआ है उसको यूज करके एक दूसरे function में जाके वो function अपना काम करे, ठीक है। नहीं समझ में आया, एक बार मैं फिर से बोलता हूँ। आपका कोई एक function है जो मेन function है, वो function कुछ काम करे, ठीक है, वो function काम करे, उसके बाद वो काम करके अपने सेकंड function को दे, और उस function, वो जो सेकंड function है वो उस पहले वाले function या जो भी उसके वैल्यूज हैं उनको यूज करके अपना काम करे, तो ये जो चीज़ है वो होती है कॉल बैक, ठीक है। मतलब कि एक function का काम किया और दूसरे के पास जाए फिर वो अपना काम करे, ये होता है आपका कॉल बैक, ठीक है। कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। सबसे पहले अपने पास एक function है, function parent, parent अपने पास एक parent function है जो कि क्या एक आर्ग्यूमेंट लेगा, ठीक है। मैंने एक इसका नाम दे दिया है, फिर पेरेंट नहीं नाम बोल के मैं इसको डोलता हूँ, एक function है जो कि प्रिंट करेगा फुल नेम, एक function है जो कि फुल नेम प्रिंट करेगा। अभी देखो मैं आपको एग्जाम्पल समझा रहा हूँ, बाकी यूज केस काफी चेंज हो सकता है, डिपेंड ऑन द सिचुएशन, ठीक है। तो सबसे पहले क्या सिंपल सा ये करें console dot log name, simple सा ये नेम प्रिंट करेगा, ठीक है। अब ये नेम प्रिंट कैसे करेगा, ये करेगा ग्रीट। ग्रीट कैसे, अभी देखो मैं आपको डायरेक्ट वैसे समझाने के लिए बता रहा हूँ। मेरे पास एक function और है, function. अब ये function क्या करेगा, ये function लेगा दो चीजें, या मैं इसको बताता हूँ ये कि एज बता देगा या कुछ भी, एक मतलब कि एक टेम्पलेट बना सकते हो आप, ठीक है। इस काफी जगह मैं आपको पहले कॉल बैक का मन मतलब मतलब समझा देता हूँ, सॉरी, ठीक है। देखो function एक एफ एन है, एफ एन function क्या लेगा, एफ एन function लेगा दो चीजें, एक तो लेगा नेम और एक लेगा कॉल बैक। कॉल बैक नहीं तो आप यहाँ पे एक मान लो एक लेगा नेम लेगा और एक कुछ, चलो कॉल बैक ही बोल देता हूँ, ठीक है, कॉल बैक लेगा, ये दो चीजें लेगा एफ एन नेम, ठीक है। अब ये क्या करेगा, सबसे पहले क्या करेगा कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। यहाँ पे क्या करेगा, या फिर चलो यहाँ पे बता देता हूँ, ये एक नेम लेगा एक कॉल बैक, या चलो यहाँ पे ये एक एज लग, इसको ये एक एज लेगा, ठीक है। तो फिर एज को प्रिंट करेगा, ठीक है। मैं इस तक कर दिया। अब सिंपल सा है क्या, सबसे पहले तो यहाँ पे एक स्ट्रिंग लिटरल यूज कर लेते हैं अपने, तो यहाँ पे मैं देता हूँ हेलो दिस इज, ठीक है। मैं सिंपल सा एक स्ट्रिंग लिटरल यूज किया, हेलो दिस इज, ये है हेलो दिस इज नेम, ये आ गया। इसके बाद अपना ये तो हो गया। इसके बाद मैं चाहता हूं ये एक एज भी ले ले, ठीक है। चलो इसको एक एज भी दे ही देंगे अपने, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूँ, अब ये जो function है जो भी अपना काम करे वो सारा काम करके इसको आप रिटर्न में भी कर सकते हो, यहाँ पे भी डाल सकते हो। मैं चाहता हूँ फुल नेम, इसके बाद फिर ये जो इसकी एज है, ये जो एज है वो इसके अंदर आ जाए, ठीक है। अब मैं इसको कैसे कॉल करूँगा, या एक मिनट एक काम करता हूँ, मैं सिंपल सा इसको ऐसे करता हूँ, ठीक है। अब क्या ये करेगा रिटर्न, ये सिंपल सा कर देगा रिटर्न। रिटर्न नहीं करके मैं इसको कॉल बैक कर देता हूँ, कॉल बैक के अंदर इसको देता हूँ एज पास कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब इसको किस हिसाब से करूँगा, देखो मैंने सिंपल सा इतना किया। अब इसको मैं सेव करूँगा, अभी कुछ नहीं हो रहा है, बट मैं इसको कॉल कैसे करूँगा। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एफ एन, एफ एन को कॉल किया, ये क्या क्या ले रहा है, एफ एन क्या तीन आर्गूमेंट लेगा, एक तो नेम लेगा, एक कॉल बैक लेगा और एक एज लेगा, ठीक है। तीन आर्गूमेंट लेगा जो कि मैं इसको पास करना। तो एज मैं नेम देता हूँ tecki ajay, मैंने इसको एक आर्गूमेंट दे दिया है। उसके बाद सेकंड आर्गूमेंट क्या एक कॉल बैक ले रहा है, तो कॉल बैक मैं इसको देता हूँ फुल नेम। फुल नेम मैंने क्या इसको एक कॉल बैक दे दिया, बट आपको हमेशा ध्यान रखना जो यहाँ पे आप एज ए function पास कर रहे हो, एज ए कॉल बैक पास कर रहे हो, उसको आपको यहाँ पे कॉल नहीं करना है, ओनली फॉर function का नेम देना है, ठीक है। ये इसके बाद एज मैंने इसको दे दी ट्वेंटी, ये मैंने इतनी चीज़ मैंने इसको पास की है अभी एट द टाइम। तो मैं इसको जैसे अभी सेव करता हूँ, आप एक चीज़ देखो, सबसे पहले क्या हुआ, hello this is tecki Ajay, this is tecki Ajay आ गया। उसके बाद क्या है, ये आया, इसके बाद क्या कॉल बैक, कॉल बैक यहाँ पे अपना कॉल हुआ, ठीक है। मतलब ये जो function है वो यहाँ पे कॉल हुआ, यहाँ पे कॉल होने के बाद इसके अंदर जो एज है, एज यहाँ पे डायरेक्ट अपनी प्रिंट हो गई, कंसोल डॉट लॉग एज आ गई चुकी है, ठीक है। ये है एक आपका कॉल बैक का एकदम बेसिक की कॉल बैक आखिर क्या होता है, ठीक है। कॉल बैक होता है एक function को आप कॉल बैक, ये function जो भी कुछ करे उस करने के बाद आपको इसको डाल सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एक अच्छे से आपको समझाने के लिए एक एग्जाम्पल और लेता हूँ, ठीक है, ये एग्जाम्पल से आपको अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। चलो मैं एक function बनाता हूँ, function जो कि रिटर्न करेगा, रिटर्न सम, सम कर देगा रिटर्न, ठीक है। एक function जो कि रिटर्न करेगा सम को, तो ये एक वैल्यू लेगा, वैल्यू लेके यहाँ पे सिंपल सा इसको मैं करता हूँ रिटर्न वेल, मैंने रिटर्न वेल किया है और मैं यहाँ पे सिंपल सा कंसोल भी कर दूँ, कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, कंसोल डॉट लॉग करता हूँ, total of all value is, simple सा मैं यहाँ पे total of all value is कर देता हूँ वेल, सिंपल सा ऑल वैल्यू का यार मैं इसको एक काम करता हूँ, इसको कंसोल करना हटा देता हूँ, ठीक है। मैं क्या सिंपल सा function यहाँ पे करता हूँ, अपने पास वैल्यूज आएंगी काफ़ी सारी। देखो थोड़ा एडवांस अगर आपको लग रहा है तो आप आराम से देख सकते हो, इतना कुछ देखो जल्दी नहीं है, ठीक है। तो सम ये अपने पास एक function है जो कि आर्गुमेंट लेगा यहाँ पे, ठीक है। तो मैं इसको ए आर आर पास करता हूँ, अरे पास करूंगा, ठीक है। अब सिंपल सा अरे पास किया कंसोल डॉट लॉग, या मैं इसको कंसोल डॉट लॉग करने की वजह एक तो ए आर ए आर आर लेगा, ठीक है, मतलब ये तो एक तो आर्गुमेंट लेगा और एक लेगा कॉल बैक।
एक कॉल बैक लेगा, एक आर्गूमेंट लेगा, आर्गूमेंट को मैं क्या डिस्ट्रक्चर कर लेता हूँ, ठीक है, जो कि आपको फ़ायदेमंद लगे, ठीक है। तो मैं सिंपल सा कंसोल डॉट लॉग कर देता हूँ, तो ए आर आर आपको यहाँ पे करके दिखाऊँ तो उससे पहले मेरे को एक अरे बनाना भी पड़ेगा, तो ठीक है मैं एक अरे बना लेता हूँ सिंपल सा। मैंने समझाने लगे तो इसको मैं कभी कमेंट आउट करता हूँ कंसोल को, ठीक है। तो let A R equal to, ठीक है, मैंने एक ए आर आर दिया है। अब सिंपल सा मैं इसको क्या यहाँ पे क्या आएगा कॉल, अच्छा यहाँ पे आ गया, ये नहीं डालना है, तो सिंपल सा मैं इसको क्या सम को कॉल करूँगा तो एक मेरे को कॉल बैक देनी है, तो मैं रिटर्न सम दे दूंगा। रिटर्न सम तो मैंने इसको एज ए कॉल बैक दिया, कॉल बैक मतलब एक function ही है जो कि इस function को यूज करने के बाद वो उसकी वैल्यू यूज करेगा, ठीक है। तो कुल मतलब यही होता है, ठीक है। मैं यहाँ पे एक वैल्यू देता हूँ जो कि ए आर है, मैं जैसे ही करता हूँ तो आप देखो यहाँ पे मेरे पास ए आर आर की जो वैल्यू उसके अंदर ए आर आर आ चुका है, ठीक है। अब मेरा मोटिव क्या था, सबसे पहले क्या इसको जो है for let item of A R R मैंने ये दिया। इसके बाद इसकी जो आइटम है मैं क्या करना चाह रहा हूँ, लेट मैं डाटा मैंने कर दिया, डाटा इक्वल टू स्टार्टिंग में डाटा जीरो, मैं इसको सम करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो data plus equal to item, मैंने सिंपल सा आइटम किया। अब इसकी जो डाटा की वैल्यू होगी मैं उसको पास करूंगा किसके अंदर, रिटर्न सम में। रिटर्न सम में मैंने इसको किया पास, रिटर्न सम दिया मैंने इसको सम करके यहाँ पे डाटा मैंने पास कर दिया। अब सिंपल सा आप एक चीज़ देखो यहाँ पे आप अब ये किस टाइप से वर्क करेगा, देखो आपको एक चीज़ समझा दूँ। सबसे पहले सबसे पहले ये function आएगा यहाँ पे, एक बार आप इसको इतने ऊपर वाले को भूल जाओ, ठीक है, इतने कोड को आप भूल जाओ, तो यहाँ पे अपने पास एक अरे है, ये एक function है, ठीक है, ये अपना कॉल बैक है एक टाइप से आप मान लो, ठीक है, ये कॉल बैक है, ये अपना है मेन function, ठीक है। तो इस मेन function क्या ले रहा है, कॉल बैक ले रहा है, एक अरे ले रहा है, उस अरे के अंदर ये सारी ऑब्जेक्ट्स। अब हम इन अरे का सम कर रहे हैं, सम करके इसकी जो अरे की इसका सम करके जो इसका डाटा है, इस function को कॉल होने के बाद इसका जो डाटा है वो डाटा यूज ले रहा है ये वाला function, मतलब ये कॉल बैक, ठीक है। तो हम वही देख रहे हैं यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले ये वाला इसको अंदर डाटा जीरो क्रिएट हो गया, इसके बाद यहाँ पे जितना भी वैल्यू है सबका सम होकर डाटा के अंदर स्टोर हो जाएगा। फिर हम जो रिटर्न सम है, ये जो कॉल बैक यहाँ पे जो कॉल बैक होके आई है, यहाँ पे रिटर्न सम नहीं आएगा, देखो मैंने भी गलती कर दी ना एक, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं ऐसे अभी इस टाइप से करूंगा तो ये मेरे को बोलेगा return sum is not define और ये नहीं चलेगा, ठीक है। वहीं मैं अगर इसको ऐसे कर दूं कॉल बैक, अब एकदम अच्छे जो हम चाह रहे थे वही वर्क करेगा, ठीक है। तो इसके अंदर क्या आएगा, कॉल बैक, कॉल बैक जो यहाँ पे कॉल बैक हमने पास किया रिटर्न सम, तो रिटर्न सम एक function है, उस function के अंदर जाएगा, वेल, वेल के अंदर जाएगा, डाटा, डाटा के अंदर जाके यहाँ पे आएगा total of your value is equal to val, val यानी जो इनका सम है वो वहाँ पे आ जाएगा, जिसमें अभी आपको सेव करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो total of your all value is three six three, ठीक है। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कॉल बैक आखिर क्या होता है, कैसे हम कॉल बैक को यूज लेते हैं, ठीक है। देखो ये जो कॉल बैक की यूजेस है ना, हम इस टाइप से कॉल बैक को यूजेज नहीं लेते हैं, क्योंकि ये कॉल बैक को समझाने के मैंने आपको बताया, कॉल बैक को हम मोस्टली यूजेज लेते हैं एसिंक्रोनस में, जब अपने पास प्रोमिसेस रिजोल्व होते हैं। प्रोमिसेस क्या होते हैं, कैसे वो रिजोल्व होते हैं, उन सब चीज़ों की हम आगे बात करेंगे, क्योंकि कॉल बैक हम यूज लेते हैं जबकि आपका जो एक प्रोग्राम है वो चल रहा है, जब उस वो डाटा आपको देगा देन उस पर आप प्रोसेस करोगे, ठीक है। मतलब जो आपको प्रोमिस है, जब प्रोमिस जब रिजोल्व होगा उसके बाद आप उसको कॉल बैक में डालोगे, ठीक है। इस हिसाब से चीज़ें चलती है कॉल बैक वाली। ये मैंने आपको समझा ताकि आपको पता चले कि कॉल बैक आखिर क्या होती है। ये जो कॉल बैक है ये अपना सिंक्रोनस प्रोग्रामिंग का नेचर है, ठीक है। एसिंक्रोनस के अंदर कॉल बैक थोड़ा सा डिफरेंट वे में वर्क करेगा, कॉन्सेप्ट यही होने वाला है बट थोड़ा सा वर्किंग चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो उसकी हम आगे बात करेंगे, ठीक है। अगर आपको ये वाली वीडियो लगी है नॉलेजेबल तो वीडियो करो लाइक, और चैनल पे आए पहली बार चैनल करो सब्सक्राइब, और कुछ प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर सकते हो, Instagram पे जुड़ सकते हो और कोई सुझाव दे सकते हो। इस टाइम टेक केयर, बाय बाय।